आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं नायका स्टॉक के बारे में। यहाँ देखेंगे कि आज नायका जो है मोर देन सेवन परसेंट के डाउन ट्रेंड पे ट्रेड हो रहा है। तो आगे का आउटलुक क्या है, इस स्टॉक में क्या करें, होल्ड बनाए रखे या फिर यहाँ से एग्जिट कर लेना चाहिए, सभी डिस्कशन करेंगे। इसके चार्ट पे चलते हैं। सबसे पहले यहाँ देखिए ये नायका का चार्ट है। हमने आपसे हमेशा कहा था जब भी आप देखेंगे हिस्टोरिकली जब भी कोई कंपनी BONUS डिक्लेयर करती है या स्प्लिट्स होती है तो उसका जो शॉर्ट टर्म ट्रेंड होता है वो काफी अप देखा जाता है। ऐसा ही हमने आईएक्स में देखा, टाटा स्टील में देखा, तो बहुत सारे स्टॉक्स में हमने ऐसे ही देखे हैं। इस समय यहाँ देखेंगे कि चूंकि ये स्प्लिट्स हुआ तो जो बहुत सारे न्यूबी ट्रेडर हैं जिनको पता नहीं है स्प्लिट्स BONUS क्या होता है, यहाँ से ट्रेंड जहाँ कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड था वहां बायर ऐसा लगता है कि चलो 1100 का स्टॉक अपने को एक में मिल रहा है, तो यहाँ शॉर्ट टर्म ट्रेडर कंटिन्यूअस आते हैं और बाइंग डिमांड बनता है और यहाँ से एक ट्रेंड टेक्निकली बना। और हमने कहा कि अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो इस समय इग्नोर करना चाहिए, क्योंकि ये जो जोन है वो डिस्ट्रीब्यूशन जोन हो सकता है। जो समझदार लोग हैं वो यहाँ से बेचेंगे और समझदार की समझदारी के कारण देखेंगे कि आज सेवन परसेंट से ज्यादा का डाउन ट्रेंड रहा है। इस समय इस स्टॉक में टेक्निकली क्या करना चाहिए, बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनकी बाइंग ऊपर की रही होगी और अभी भी लॉस में रहे होंगे, तो उनको तो कुछ ऑप्शन है नहीं, लेकिन जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं बिल्कुल इग्नोर करेंगे। फ्रेश बाइंग इस स्टॉक में तभी करेंगे जब मिनिमम ये स्टॉक, ये जो लेवल है 235 के ऊपर जब तक ट्रेंड नहीं करता, इसको ब्रेकआउट नहीं करता, इग्नोर करेंगे। यहां से जिस प्रकार से ब्रेकआउट ब्रेकडाउन दिखा है, अगेन ये स्टॉक देखे तो 195 से लेकर के 170 के बीच में कंसोलिडेट हो सकता है। फ्रेश बाइंग मिनिमम आपको बाइंग करने के लिए 210 से पहले तो बिल्कुल बाइंग नहीं करेंगे, तब तक के लिए इग्नोर करेंगे। और जो हेवी क्वांटिटी के साथ बाइंग है वो 235 पे ट्रिगर होगा, इस समय इग्नोर करने की सलाह रहेगी, बिल्कुल बाय ऑन डिप्स करने से नहीं बचेंगे।